आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
महाराष्ट्र में प्याज उत्पादकों की समस्या थमने का नाम नहीं ले रही है। प्याज की कीमतों में गिरावट से पहले ही किसान संकट में हैं। स्थिति यह है कि इस समय किसानों के लिए बाजार भाव से लागत निकालना मुश्किल हो गया है। वहीं प्याज का भंडारण करना भी मुश्किल है। दरअसल मंडियों में किसानों को प्याज मिल रहा है, जिससे किसान प्याज के भंडारण पर जोर दे रहे हैं। किसान खेतों से निकालकर प्याज का भंडारण कर रहे हैं, लेकिन मालेगांव के किसान को प्याज का भंडारण करना मुश्किल हो गया है। किसान ने कीमत बढ़ने के इंतजार में प्याज को स्टॉक में रखा था, लेकिन किसी ने उसके प्याज पर यूरिया का छिड़काव कर दिया, जिससे पूरी तरह प्याज खराब हो गई और उसे अस्सी से नब्बे हजार का नुकसान हुआ। इस समय महाराष्ट्र में इस तरह की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। कुछ दिन पहले एक किसान ने दो सौ क्विंटल प्याज जमा किया था और किसी अज्ञात व्यक्ति ने यूरिया का छिड़काव कर प्याज खराब कर दिया था। इस तरह की बढ़ती घटनाओं से जिले के किसान अब डरे हुए हैं कि कैसे अपनी उपज को सुरक्षित रखा जाए। मालेगांव के एक किसान का कहना है कि इस साल उन्होंने प्रकृति की अनियमितता और बिजली की अनियमित आपूर्ति के कारण बड़ी मुश्किल से प्याज की खेती की थी, लेकिन कीमतों में गिरावट के कारण किसानों ने अच्छे बाजार मूल्य का इंतजार करते हुए प्याज का भंडारण रख दिया था। किसान ने आगे बताया कि किसी अज्ञात व्यक्ति ने प्याज पर यूरिया का छिड़काव किया और प्याज पूरी तरह तबाह हो गई। इससे उस किसान को नब्बे हजार का नुकसान भी हुआ। वहीं इस तरह की बढ़ती घटनाओं से किसान डरे हुए हैं। फिलहाल किसान ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है और पुलिस ने मामले की जांच भी शुरू कर दी है। महाराष्ट्र में अब तक ऐसी कई घटनाएं सामने आ चुकी हैं। एक महीने में प्याज को लेकर ऐसी चार घटनाएं हो चुकी हैं। इसलिए किसान प्रशासन से सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं ताकि भविष्य में ऐसी घटनाएं ना हो। फसल खराब होने से किसानों का वार्षिक वित्तीय बजट चरमरा गया है। अभी भी कई मंडियों में प्याज की कीमत सत्तर पैसे से लेकर एक रुपए किलो तक है। प्याज का गढ़ जान माने जाने वाले नासिक में भी प्याज का बाजार भाव तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि सोलापुर में यही प्याज दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक ही बिक पा रही है। Bureau report, Market Times T V.
आपके ग्राहक की खुशी से आपकी दुकान पर ग्राहक को लाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।